Welcome दोस्तों my YouTube channel pp study centre तिरानवे पंचानवे में। मेरे प्यारे दोस्तों, करत करते अभ्यास ते जड़ मति होत सुजान, अरसरी आवत जात पे सिल पर परत निशान। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का टॉपिक है क्लॉक का वाटर इमेज से जितने भी संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आप लोग को समझाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, वाटर इमेज में मान लीजिए ये आपका घड़ी है, ऐसा ही घड़ी रहता है और घड़ी में यहाँ बारह बजते हैं तो यहाँ छः बजते हैं, यहाँ तीन, यहाँ नौ, यहाँ एक बजते हैं तो यहाँ दो, यहाँ चार बजते हैं तो यहाँ पाँच, यहाँ सात बजते हैं तो यहाँ आठ और यहाँ दस बजते हैं तो यहाँ ग्यारह। मेरे प्यारे दोस्तों, यही आपका घड़ी है। जल प्रतिबिंब में, वाटर इमेज में हमेशा ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर प्रतिबिंब बनता है, हमेशा याद रखिएगा। अगर आपके घड़ी में नौ बज रहा है तो जब जल में देखिएगा तो आपके घड़ी में तीन बजता हुआ दिखाई देगा। इसे हॉरिजॉन्टल लाइन में खींच लीजिए। अगर आपके घड़ी में दो बज रहा है, जब जल में देखिएगा तो चार बजता हुआ दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में एक बज रहा है तो जल में पाँच बजता हुआ दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में बारह बज रहा है तो जल में छः बजता हुआ दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में ग्यारह बज रहा है तो जल में सात बजता हुआ दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में दस बज रहा है तो जल में आठ बजेगा। अगर आपके घड़ी में आठ बज रहा है तो जल में दस दिखाई देगा। मेरे प्यारे दोस्तों, एक बार फिर से बताते हैं कि जल प्रतिबिंब में ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो देखिए, यहाँ जब आपके घड़ी में नौ बजता है तो जल में देखिएगा तो तीन बजेगा, और जब आपके घड़ी में तीन बजता है तो जल में देखिएगा तो नौ दिखाई देगा। जब आपके घड़ी में एक बजेगा, जब जल में देखिएगा तो पाँच दिखाई देगा। जब आपके घड़ी में दो बजेगा तो घर जल में दिखिएगा तो चार दिखाई देगा। जब आपके घड़ी में बारह बजेगा, जब जल में दिखिएगा तो छः बजेगा। जब आपके घड़ी में छः बजेगा तो जल में बारह दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में जब ग्यारह बजेगा, जब जल में दिखिएगा तो सात बजता दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में सात बजता है तो जल में ग्यारह दिखाई देगा। अगर आपके घड़ी में दस दिख-, दिखाई देता है बजता हुआ तो जब जल देखिएगा तो आठ बजेगा। अब आते हैं, अगर पूछ दिया ये तो बेसिकली लेवल पर आपके घंटे से संबंधित क्वेश्चन हुए। अगर पूछ दिया कि जब घड़ी में आठ बजकर बीस मिनट हो तो जल में कितना बजेगा, ये है। अगर यदि आपका घड़ी है ये, और यहाँ पर घड़ी में बारह बजता है, यहाँ पर छः, यहाँ पर तीन और यहाँ पर नौ, यहाँ पर एक और यहाँ पर दो, यहाँ पर चार और यहाँ पर पाँच, यहाँ पर सात और यहाँ पर आठ, यहाँ पर दस और यहाँ पर ग्यारह। घड़ी का मेंसो यहाँ है। आपका आठ बज के बीस मिनट हो रहा है, आठ बज के बीस मिनट। जब इसे जल में देखेंगे, जब इसे जल में मेरे प्यारे दोस्तों देखेंगे तो कितना बजेगा। यहाँ पर आपका घड़ी में बारह बजता है, यहाँ छः, यहाँ तीन बजता है और यहाँ नौ, यहाँ एक बजेगा तो यहाँ दो, यहाँ चार बजेगा तो यहाँ पाँच, यहाँ सात बजेगा तो यहाँ आठ और यहाँ दस बजेगा तो यहाँ ग्यारह। यही आपका घड़ी है और इसे हम जल में डाल दिए, इसे हम जल में डाल। मेरे प्यारे दोस्तों, एक आप लोग का ट्रिक बता रहे हैं जो without using pen and paper के कुछ ही सेकंड में आप लोग आंसर मार दीजिएगा। तो कुछ इसे मिटाते हैं और फिर आप लोग को बताते हैं।
आपके घड़ी में कितना बज रहा है? आठ बज के बीस मिनट। एक ट्रिक याद रखिएगा, बारह बज के बीस मिनट, बारह अठारह बज के तीस मिनट, अठारह बज के तीस मिनट को आप लिख सकते हैं सत्रह बज के नब्बे मिनट। ये आपका ट्रिक हुआ। अगर आपके घड़ी में आठ बज के बीस मिनट हो रहा है तो जल में कितना बजेगा? तो आप अठारह बज के तीस मिनट में से आठ बज के बीस मिनट को घटा दीजिए, जीरो दस, दस बज के दस मिनट हुआ। जबकि ये आपका अप्रोक्स टाइम नहीं दिखाता है। अप्रोक्स टाइम एक घंटा पहले और एक घंटा बाद, मतलब वन आवर आपको एक घंटा पहले या एक घंटा बाद ही दिखाएगा। अप्रोक्स में आंसर एक घंटा पहले ही दिखाता है, तो आपका नौ बज के दस मिनट होगा आपका घड़ी में। मेरे प्यारे दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि वाटर इमेज में, जल प्रतिबिंब में एग्जैक्ट टाइम नहीं होता है, अप्रोक्स में आंसर आता है, क्योंकि घड़ी पानी में खराब हो जाता है। अब याद रखिएगा, कुछ और आप लोग को एग्जाम्पल देते हैं। जैसे कि मान लीजिए मेरा यहाँ एक घड़ी है और हमारे घड़ी में मान लीजिए दो बज के तिरपन मिनट हो रहा है। इसे जब हम जल में दिखेंगे, इसे जब हम जल में दिखेंगे तो कितना दिखाई देगा? मेरे प्यारे दोस्तों, इसे बताइए कि जब हम मेरा घड़ी में दो बज के तिरपन मिनट हो रहा है, जब इसे जल में दिखेंगे तो कितना दिखाई देगा? तो जब जल में दिखेंगे तो कुछ नहीं कीजिए, सत्रह बज के नब्बे मिनट में से दो बज के तिरपन मिनट को आप घटा दीजिए तो कितना होगा? पंद्रह बज के सैंतीस मिनट। और पंद्रह बज के सैंतीस मिनट में एग्जैक्ट टाइम मेरा घड़ी में कितना होता है? बारह। तो बारह के बाद कितना हुआ? इसे लिख सकते हैं तीन बजकर सैंतीस मिनट, इसे तीन बज के सैंतीस मिनट लिख सकते हैं। तो अप्रोक्स टाइम तीन बज के सैंतीस मिनट, इसे अगर हम ज़्यादा लिखें तो ये अप्रोक्स टाइम आता है। तो अप्रोक्स टाइम मतलब कि या तो आपका दो बज के सैंतीस मिनट या चार बज के सैंतीस मिनट, ये ऑप्शन पे डिपेंड होगा। मगर एक बात याद रखिएगा, हमेशा एक घंटा पहले ही आंसर को माना जाता है। कुछ और आप लोग को एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ और आप लोग को एग्जाम्पल लेकर बताते हैं। जैसे कि कुछ और एग्जाम्पल सेकेंड लेकर बताते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक बज के तीस मिनट हो रहा है, तो इसे जल में कितना दिखाई देगा? कुछ नहीं करेंगे, अठारह बज के तीस मिनट में से एक बज के तीस मिनट को घटा देंगे तो कितना होगा? सत्रह। और हमारे घड़ी में जब सत्रह जब सत्रह दिखा रहा है तो बारह के बाद हमारा घड़ी में बारह बजता है, बारह के बाद सत्रह बज रहा है तो ये मेरा कितना बज रहा है? पाँच बज रहा है। अब अप्रॉक्स टाइम की बात किया जाए तो अप्रॉक्स टाइम की चार बजेगा, ठीक है, ये चार बजेगा। उसी तरह एग्जाम्पल मान लीजिए तीन बताते हैं आप लोग के। मान लीजिए कि आपके घड़ी में छः बज के तीस मिनट हो रहा है, तो जब इसे जल में दिखिएगा तो कितना बजेगा? जब इसे जल में दिखिएगा तो कितना बजेगा? तो अठारह बज के तीस मिनट छः बज के तीस मिनट घटा दीजिए, जीरो होगा जीरो होगा, बारह, यानी कि आपके घड़ी में जब जल में दिखिएगा तो बारह बजेगा, आपके घड़ी में बारह बजेगा। अगर एक एग्जाम्पल और देखते हैं, अगर आपके घड़ी में बीस बज के बयालीस मिनट हो रहा है, जब इसे हम मिरर में दिखेंगे, जब इसे सॉरी जल में देखेंगे तो कितना दिखाई देगा? जब इसे हम जल में दिखेंगे तो कितना दिखाई देगा? तो कुछ नहीं करेंगे, सत्रह बज के नब्बे मिनट। अब ये क्या है, बीस बज के बयालीस मिनट को क्या लिख सकते हैं? आठ बज के बयालीस मिनट, घटा दीजिए, आठ चार और ये हुआ नौ, नौ बज के अड़तालीस मिनट। अब नौ बज के अड़तालीस मिनट ये आपका हो गया अप्रोक्स टाइम। अगर एग्जाम्पल और कुछ बताते हैं, जैसे आज के डेट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, आजकल इस तरह से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। मान लीजिए आपका ये है और आपका क्वेश्चन पूछ दिया दो बज के सैंतालीस पूर्णांक दस बटा में तेरह, तो आप इसे बताइए कि जब इसे हम जल में देखेंगे तो कितना बजेगा? जब इसे हम जल में देखेंगे तो कितना बजेगा? तो जब हम इसे जल में देखेंगे तो क्या होगा? इसे कुछ नहीं करेंगे, सत्रह बज के नब्बे मिनट में से दो बज के सैंतालीस पूर्णांक दस बटा तेरह मिनट को घटा देंगे। तो जब इसे घटाइएगा तो आपका बचेगा पंद्रह बज के बयालीस पूर्णांक तीन बटा में तेरह। अब यहाँ पंद्रह को कितना लिख सकते हैं, तीन बज के बयालीस पूर्णांक या बयालीस सही तीन बटा तेरह, यही आप लोग का आंसर हो जाएगा। अब ये बयालीस आया कैसे, तो नब्बे में से घटा दीजिए, या फिर नहीं समझ में आता है तो सत्रह में से दो घटाइए पंद्रह और एक में से दस बटा तेरह घटाइए, इसका एक निकलेगा तेरह, तेरह में से दस जाएगा तीन बटा में तेरह हो गया। अब यहाँ एक इसको, इसको में से एक हासिल दिए हैं तभी तो एक हुआ था, तो ये कितना बचा नवासी, नवासी में से सैंतालीस को घटा दीजिए, दो बचा और ये चार, तो ये बयालीस, तो बयालीस सही तीन बटा तेरह और ये बचा था आपका पंद्रह, तो पंद्रह को हम लिख सकते हैं तीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर वाटर इमेज से संबंधित, जल प्रतिबिंब से संबंधित मेरे क्वेश्चन आप लोग को सही लगा, आप लोग को समझ में आए, तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बहुत सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें।